नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका PathFinder Study Point में। Allahabad High Court ARO में जो हम लोग मॉडल पेपर सॉल्व कर रहे थे उसमें ये नवा पार्ट है जिसमें हम लोग सामान्य हिंदी व्याकरण के जो है आज बचे हुए प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। उसके बाद हम इस सीरीज में जो है जो इंग्लिश के क्वेश्चंस हैं और बाकी रीजनिंग, मैथ और कंप्यूटर साइंस के क्वेश्चंस को उसके आगे हम लोग स्टार्ट कर देंगे। तो मैं बता दूं कि ये जो है जो मॉडल टेस्ट है ये हमारी डेमो टेस्ट सीरीज का पार्ट है जिसका सेकेंड बैच जो है अभी ओपन हुआ है। अगर आप अभी भी एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप एक दो दिनों तक ले सकते हैं। इसके लिए आपको बस करना ये है कि आप ज्वाइन AHC ARO लिख कर जो है आपको इस नंबर पर भेज देना है। और जो मैं ये मॉडल पेपर आपको पढ़ा रहा हूँ इसका पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। प्रायः आप लोग जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स को नहीं देखते हैं और कमेंट में मांगते हैं, तो आप पहले जो है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक दिया है, उस डेमो टेस्ट को आप डाउनलोड कर सकते हैं और उसको पढ़िए। और अगर आप चाहें तो हमारे सेकंड बैच में इनरोल हो सकते हैं, अभी ये स्टार्ट है। तो चलिए आज का हम स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन नंबर 114 देखते हैं, पतझड़ में कौन सा समास है। तो आप जानते हैं पतझड़ तो विशेषतया वैसे जो है एक ऋतु का नाम होता है। तो पतझड़ का जो सामान्य अर्थ क्या होता है, पेड़ों से पत्तों का झड़ना। लेकिन ये इसका एक विशेष अर्थ क्या होता है, एक ये ऋतु का नाम है, इसलिए जो है ये क्या है, ये बहुव्रीहि समास का उदाहरण है। पतझड़ में बहुव्रीहि समास है, इग्रह विग्रह जो है झड़ते हैं पत्ते जिसमें, अर्थात एक विशेष ऋतु। बहुव्रीहि समास के बारे में पूरा डिटेल हम देखते हैं। समास में आए पदों को छोड़कर जब अन्य किसी पद की प्रधानता होती है तब उसे बहुव्रीहि समास कहते हैं। जिस समास में पूर्व पद तथा उत्तर पद दोनों में से कोई भी प्रधान नहीं होता है और कोई अन्य पद जो है उसका प्रधान हो जाता है, वहाँ बहुव्रीहि समास कहलाता है। जैसे दशानन, तो अगर आप दशानन का हम विग्रह करें तो दस मुंह वाला, लेकिन इसका जो है जो विशेष अर्थ क्या होता है, रावण। रावण के लिए दशानन का प्रयोग किया जाता है। इसी प्रकार से और कई सारे एग्जाम्पल्स हैं इसके जो पॉपुलरली पूछे जाते हैं। उसमें से नीलकंठ यानी नीला है कंठ जिसका, अर्थात भगवान शिव, तो यहाँ पर दोनों पद मिलकर एक तीसरे पद यानी शिव की ओर संकेत करते हैं, इसलिए यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा। आप कई और एग्जाम्पल इसके देखते हैं। प्रधानमंत्री, मंत्रियों में जो है प्रधान यानी प्रधानमंत्री। पंकज, पंक में जन्म लेने वाला यानी कमल। अनहोनी, ना होने वाली कोई घटना, ये विशेष घटना को कोई इंगित करता है। निशाचर, निशा में हो जिसका विचरण यानी राक्षस के लिए प्रयोग होता है। चौलड़ी, चार हैं जिसमें लड़ियां यानी माला। इसी प्रकार से विषधर, विष को धारण करने वाला यानी सर्प। मृगनयनी, मृग के समान नयन है जिसके, अर्थात सुंदर स्त्री। इसी प्रकार से त्रिलोचन, तीन लोचन यानी तीन नेत्र हैं जिसके, भगवान शिव। महावीर, महान है जो वीर यानी हनुमान जी। सत्यप्रिय, सत्यप्रिय है जिसको यानी कोई विशेष व्यक्ति। तो अब जो है तत्पुरुष और बहुव्रीहि में जो है हमेशा जो है थोड़ा सा डाउट होता है क्वेश्चंस को देख के, और उनमें से कुछ ऐसे भी होते हैं जो लगभग जो है सेम लगते हैं। तो तत्पुरुष और बहुव्रीहि में यह भेद है कि तत्पुरुष में प्रथम और द्वितीय पद का विशेषण होता है, जबकि बहुव्रीहि में प्रथम और द्वितीय दोनों पद मिलकर अपने अर्थ से अलग एक तीसरा अर्थ प्रस्तुत करते हैं। जैसे कि पीत अंबर, तो पीताम्बर यानी पीला कपड़ा, इसमें क्या है, कर्मधारय तत्पुरुष है, जो पीत है अंबर जिसका यानी पीताम्बर, यानी ये भगवान विष्णु के लिए प्रयोग किया गया है, तो इसमें बहुव्रीहि समास होगा। इस प्रकार यह विग्रह के अंतर में समझा जा सकता है कि कौन तत्पुरुष है और कौन बहुव्रीहि। विग्रह के अंतर होने से समास का उसके साथ ही अर्थ का भी अंतर हो जाता है। पीताम्बर का तत्पुरुष में विग्रह करने पर पीला कपड़ा अर्थ आएगा और बहुव्रीहि में अगर इसका जो है विग्रह किया जाए तो विष्णु भगवान आएगा। तो इस तरह से जो है ये तत्पुरुष भी हो सकता है, बहुव्रीहि भी हो सकता है, और डिपेंड करता है ये आपके क्वेश्चन में दिए ऑप्शंस पे कि उसमें से कौन सा जो है दिया हुआ है। बहुव्रीहि समास के भेद कौन-कौन से होते हैं? तो मूलतः चार भेद होते हैं। एक है समानाधिकरण बहुव्रीहि समास, दूसरा है व्यधिकरण बहुव्रीहि समास, तीसरा है तुल्ययोग बहुव्रीहि और चौथा है व्यतिहार बहुव्रीहि। अब जो यूपी ट्रिपल एस सी के क्वेश्चंस आते हैं उसमें जो है काफ़ी डीपली जो है पूछ लिया जाता है। तो एक एक को हम देखते हैं। पहले सब समानाधिकरण बहुव्रीहि की बात करते हैं। इसमें सभी पद प्रथमा अर्थात कर्ता कारक की विभक्ति में होते हैं, किंतु समस्त पद द्वारा जो अन्य उक्त होता है वह कर्म, करण, संप्रदान, अपादान, संबंध, अधिकरण आदि में विभक्ति रूपों में हो सकता है। अब इसका उदाहरण देखिए तब आप समझ सकते हैं। तो प्राप्त है उदक जिसको, यानी प्राप्तोदक, इसमें क्या है, कर्म में उक्त है ये। जीती गई हैं इंद्रियां जिसके द्वारा, यानी जितेंद्रिय, इसमें क्या है, करण कारक का प्रयोग हुआ है। दत्त है भोजन जिनको, दत्त भोजन यानी संप्रदाय कारक का इसमें है। निर्गत है धन जिसमें, निर्धन अपादान के सेंस में। पीत है अंबर जिसका, पीताम्बर। मीठी है बोली जिसकी, मिठबोला। नेक है जिसका नाम, नेक नाम, ये संबंध क्योंकि इसमें से का प्रयोग हुआ है। चार है लड़ियां जिसमें चौलड़ी, सात है खंड जिसमें सतखंडा, इसमें अधिकरण का जो है प्रयोग हुआ है। अब अगला देखते हैं व्यधिकरण बहुव्रीहि समास। तो समानीकरण में जहां दोनों पद प्रथमा या कर्तकारक की विभक्ति में होते हैं, वहां पहला पद तो प्रथमा विभक्ति का या कर्तकारक में विभक्ति के रूप का होता है, जबकि बाद वाला पद संबंध या अधिकरण कारक का हुआ करता है। जैसे सूल है पाड़ी में जिसके, यानी सूल पाड़ी। वीणा है पाड़ी में जिसके, यानी वीणा पाड़ी। अगला भेद है तुल्य योग बहुव्रीहि, जिसमें पहला पद सह हो वह तुल्य योग बहुव्रीहि या सह बहुव्रीहि कहलाता है। सह का अर्थ होता है साथ, और समास होने पर सह की जगह केवल सा रह जाता है। इस समास में यह ध्यान देने की बात है कि विग्रह करते समय जो सह या साथ बाद वाला है या दूसरा शब्द प्रतीत होता है वह समास में पहला हो जाता है।
अब इसका एग्जाम्पल देखते हैं समझने के लिए। जो बल के साथ है यानी सबल, तो यहाँ पर क्या है? सा और बल, सा का अर्थ क्या है? साथ, तो सबल यानी जो बल के साथ है, जो देह के साथ है सदेह, जो परिवार के साथ है सपरिवार, जो चेत यानी होश के साथ है वो क्या है? सचेत। तो इसमें सा जो है आपको याद रखना है, तुल्य हो गया, इसको इसीलिए सह बहुव्रीहि समास कहते हैं। फिर व्यतिहार बहुव्रीहि समास की बात करें, जिसमें घात प्रतिघात सूचित हो उसे व्यतिहार बहुव्रीहि कहा जाता है। इस समास के विग्रह से यह प्रतीत होता है कि इस चीज से और या उस चीज से जो लड़ाई हुई, जैसे कि मुक्के मुक्के से जो लड़ाई हुई इसको मुक्का मुक्की, घूसे घूसे से जो लड़ाई हुई इसको घूसा घूसी, बातों बातों से जो लड़ाई हुई इसको बाता बाती। इसी प्रकार खींचा तानी, कहा सुनी, मारा मारी, डंडा डंडी, लाठा लाठी, तो ये सभी जो है व्यतिहार बहुव्रीहि के जो है उदाहरण हैं। इन चार प्रमुख जो है बहुव्रीहि समास के जातियों या भेद के अलावा जो है एक और है जो कभी पूछ लिया जाता है, तो उसको प्रादि बहुव्रीहि समास कहा जाता है। जिस बहुव्रीहि का पूर्व पद उपसर्ग हो कोई, वह प्रादि बहुव्रीहि समास कहलाता है। जैसे कुत्सित है जिसका रूप, तो इसमें क्या है? कुरूप। यहाँ पर कु क्या है? एक उपसर्ग है। नहीं है जिसमें रहम यानी बेरहम, यहाँ पर बे क्या है? उपसर्ग है। नहीं है जन जहाँ निर्जन, तो इसमें नी एक उपसर्ग है। तो इस तरह से प्रादि बहुव्रीहि को याद रखने के लिए आपको याद रखना होगा कि इसका जो पहला जो है अक्षर होगा या शब्द होगा वो जो है एक उपसर्ग होगा। आगे देखते हैं, पेड़ से पत्ते गिरते हैं, इसमें कौन सा कारक है? ये कारक बताना है हमको। तो इसमें कैसा कारक है? क्योंकि पत्ते गिरते हैं यानी पत्ते गिरकर अलग हो जाते हैं, और जहाँ पर अलग होने का सेंस होता है वहाँ पर क्या होता है? अपादान कारक होता है। जब संज्ञा जिस रूप से अलगाव की स्थिति होती है तो अपादान कारक होता है। पेड़ से पत्ते गिरना अलगाव की स्थिति को प्रदर्शित करता है, अतः यह पंचमी विभक्ति का अपादान कारक है और इसका चिन्ह क्या होता है? से होता है, लेकिन अलग होने के सेंस में। अब कारक और उनके लक्षण क्या होते हैं? तो कर्ता यानी जो काम करे, इसमें चिन्ह कौन सा लगता है विभक्ति का? ने, और ये कौन सा विभक्ति है? प्रथमा विभक्ति है। कर्म जो है कारक, जिस पर क्रिया का फल पड़े उसमें कर्म कारक होता है, यहाँ पर को का चिन्ह लगता है और ये द्वितीय विभक्ति होती है। इसी प्रकार से करण कारक, काम करने यानी क्रिया का जो साधन होता है, किसी चीज की सहायता से जो क्रिया की जाती है उसके लिए इसे से के द्वारा, मान लीजिए हम कहते हैं हथौड़ी से कील ठोका जाता है, तो यहाँ हथौड़ी क्या है? एक साधन है। अगर हम किसी साधन से जो है कोई कार्य करते हैं तो वहाँ पर से के द्वारा का चिन्ह वो लगता है और साथ में ये करण कारक हो जाता है। इसी प्रकार से संप्रदान, जिसके लिए किया जाए तो उसके लिए को या के लिए का प्रयोग होता है। अपादान, जिससे कोई वस्तु अलग हो, जो इस प्रश्न का जो है मुख्य उदाहरण है, तो इसमें से का ही प्रयोग होता है, लेकिन ये अलग होने के सेंस में होता है और उसमें पंचमी विभक्ति होती है। संबंध कारक, जो शब्द एक दूसरे को आपस में संबंध संबंधित करे, जोड़े, तो इसमें का, की, के, रा, री, रे इत्यादि का प्रयोग होता है और ये षष्ठी विभक्ति होती है। जैसे कि राम की पुस्तक, तो ये एक संबंध बता रहा है पुस्तक और राम में, तो वहां पर क्या आया, की आया। अधिकरण, जो क्रिया का आधार हो, यानी मे पर, यानी जैसे कि हम कहें पुस्तक मेज पर रखी है, तो यहाँ पर क्या है, आधार क्या है, क्रिया का आधार है कि जो पुस्तक कहाँ रखी, मेज पर रखी है, तो यहाँ पर सप्तमी विभक्ति होती है। इसी प्रकार से संबोधन, जिसमें किसी को बुलाया जाए, पुकारा जाए, हे, अरे, हो, ये सभी जो है संबोधन के चिन्ह हैं और इसमें जो और इसकी विभक्ति को संबोधन ही कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है, यानी जिसका जो है स्पेलिंग जो है बिल्कुल सही लिखी हुई है। तो शुश्रूषा जो है ये सही रूप में इस तरह से लिखा जाता है और बाकी जितने भी ऑप्शन ये दिए हैं ये सभी गलत हैं। नेक्स्ट देखते हैं, नीचे दिए गए शब्दों में किसकी वर्तनी शुद्ध है, तो इसमें से शुद्ध वर्तनी किसकी है, द्वारका की। अब जो गलत शब्द दिए हुए हैं इनका हम जो है सही रूप देखते हैं। पूजनीय जो है इस तरह से नहीं लिखा जाता है, इसका क्या होता है, पूजनीय या पूज्या, ये इसकी जो है दो सही रूप हो जाएंगे। इसी प्रकार अंतर्ध्यान भी अशुद्ध है और इसमें अंतर्धान जो है इस तरह से लिखा जाता है, यानी धा जो है आधा नहीं लिखा जाता है। अहिल्या इस तरह से नहीं लिखा जाता है, इसका जो है शुद्ध रूप क्या होता है, अहल्या होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आध्यात्मिक का विलोम शब्द क्या होगा। तो इजी क्वेश्चन है, आध्यात्मिक का विलोम होगा सांसारिक। अब हम कुछ और जो है परीक्षा उपयोगी जो इम्पोर्टेंट प्रश्न है विलोम से संबंधित, इसको देख लेते हैं। कई सारे इसमें मैं बताऊंगा आपको। उदात्त का अनुदात्त होता है, उदार का नगद होता है, चर का अचर विलोम होता है, चाह का अनचाह, उन्नति का अवनति, उद्घाटन का समापन, चोर का साधु, चिन्मय का जड़। उन्मीलन का निमीलन कई बार पूछा जा चुका है, खासकर ARO में। उत्तरायण का दक्षिणायन, चल का अचल, चीर का साधु, ऊर्ध्व का निम्न, ऋण का ऋण, चिरंतन का नश्वर, चेतन का अचेतन, उन्मुख का विलोम विमुख, उद्यम का निरुद्यम, चढ़ाव का उतार, चंचल का स्थिर, उपस्थित का अनुपस्थित, ऊर्ध्व का अधो, चतुर का मूढ़, चिर का अचिर, ऊपर का नीचे, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, छाह का धूप, छली का निश्चल, ये सब इजी हैं। उपचार का अपचार, उपमेय का अनुपमेय, जीवन का मरण, जड़ का विलोम चेतन, उपमा का अनुपमा, उपाय का निरुपाय, जंगम का स्थावर, जटिल का सरस, उपयोग का दुरुपयोग, उत्तम का अधम, जय का पराजय, जन्म का मृत्यु, उग्र का सौम्य, उपसर्ग का प्रत्यय, ज्येष्ठ कनिष्ठ, जागरण का निद्रा। ऊर्ध्वगामी यानी जो ऊपर की ओर जाता हो, अधोगामी जो नीचे की ओर जाता हो, ऊंच नीच, ज्योति का तम, जल का स्थल, उपकार का अपकार, उदार का अनुदार, जीवित का विलोम मृत, जातीय का विजातीय, उदय का विलोम अस्त, उत्तीर्ण का अनुत्तीर्ण, ज्वार का भाटा, जल्द का देर, उधार का नगद, उत्थान का पतन, ज्योतिर्मय का तमोमय, जागृत का सुसुप्ति, उत्कर्ष का विलोम हो गया अपकर्ष, उत्तर का दक्षिण, जोड़ का घटाव, जेय का अजेय, उद्यमी का आलसी या अनुद्यमी भी होता है, उर्वर का ऊसर, जीत का हार, जवानी का बुढ़ापा। आगे अभी और कुछ और देखते हैं। उत्तम का अधम, उपसर्ग का प्रत्यय, जागृत का सुसुप्त, जाड़ा का गर्मी, उदार का कृपण, उत्कृष्ट का निकृष्ट, जंगम का स्थावर, जाति का कुजाति, उपयोग का दुरुपयोग, उत्कर्ष का अपकर्ष, झूठ का सच, झोपड़ी का महल, उत्साह का विलोम निरुत्साह, उद्यमी का निरुद्यम, तुच्छ का महान, ताप का शीत, उपयुक्त का विलोम अनुपयुक्त, उच्च का विलोम निम्न, तम का विलोम आलोक, तीव्र का विलोम मंद, उद्दत का विलोम विनीत, उदयाचल का अस्ताचल, तुच्छ का महान, तिमिर का प्रकाश, उत्तरायण का दक्षिणायन, उधार का नगद, तामसिक का सात्विक, तुकांत का अतुकांत, उपभुक्त का अनुपभुक्त, चिरंतन का नश्वर, तृषा का तृप्ति और तृष्णा का वितृष्णा। तो ये जो है कुछ इंपॉर्टेंट जो है विलोम शब्द हैं जो बार बार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, चौथाई शब्द में विशेषण कौन सा है? तो चौथाई जो है एक अपूर्णांक बोधक विशेषक है, क्योंकि इससे जो है कोई भी पूर्णांक सिद्ध नहीं होता। संख्यावाचक तो है ही है, गणनावाचक, लेकिन उसके अंतर्गत ये पूरी तरह से जो है किसी की मात्रा को व्यक्त नहीं करता है। प्रयोग के अनुसार निश्चित संख्यावाचक विशेषण के निम्न प्रकार होते हैं। पहला क्या है? गणनावाचक। यह अपने विशेष की साधारण संख्या या गिनती बताता है। अब गणनावाचक के दो भेद होते हैं, एक होता है पूर्णांक बोधक, एक होता है अपूर्णांक बोधक। पूर्णांक बोधक में इसमें पूर्ण संख्या का प्रयोग होता है, जैसे चार छात्र आठ लड़कियां। अपूर्णांक बोधक में इसमें अपूर्ण संख्या का बोध होता है, जैसे सवा रुपया, ढाई किलोमीटर, चौथाई, तिहाई, ये सभी जो है अपूर्णांक बोधक विशेषण के उदाहरण हो जाते हैं।
आगे देखते हैं अब क्रमवाचक विशेषण, यह विशेष की क्रमात्मक संख्या यानी विशेष के क्रम को बतलाता है। इसका प्रयोग, प्रयोग सदा एक वचन में होता है, जैसे पहली कक्षा, दूसरा लड़का, तीसरा आदमी, चौथी खिड़की, ये सभी जो है क्रमवाचक विशेषण के उदाहरण हो गए। आवृत्तिवाचक की बात करें तो यहाँ पर फ्रीक्वेंसी बताई जाती है, किसी संख्या की आवृत्ति कितनी बार हो रही है, जैसे दो गुने छात्र, ढाई गुना लाभ, ये सभी जो है आवृत्तिवाचक में आएगा। संग्रहवाचक विशेषण, इस विशेष के द्वारा सभी इकाइयों का संग्रह बताया जाता है, जैसे चारों आदमी, आठों पुस्तक, तो ये जो है संग्रहवाचक विशेषण के उदाहरण हो गए। समुदायवाचक विशेषण की बात करें तो एक जोड़ी चप्पल, पांच दर्जन कापियां, इसमें क्या है, सामुदायिक संख्या को व्यक्त किया जा रहा है, एक साथ जो है पूरे समूह का जो है गणना करके बताई जा रही है। फिर वीप्सावाचक विशेषण, ये व्यापकता का बोध कराने वाली संख्या को वीप्सावाचक कहते हैं। यह दो प्रकार से बनती है, संख्या के पूर्व प्रति, फी, हर, प्रत्येक या इनमें से किसी के पूर्व प्रयोग से संख्या का जो द्वित होता है वो वीप्सावाचक में आता है। जैसे कि उदाहरण से समझिए, प्रत्येक तीन घंटों पर यहाँ से एक गाड़ी खुलती है या चलती है, पाँच पाँच छात्रों के लिए एक कमरा है, तो ये क्या है, ये व्यापकता का बोध कराने वाला जो है, इसीलिए इसको वीप्सावाचक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हरिश्चंद्र में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? तो हरिश्चंद्र में जो संधि है वो कौन सी है, विसर्ग संधि है। यदि विसर्ग के बाद चा छा हो तो विसर्ग का सा हो जाता है, जैसे दुश्चरित्र तो क्या क्या हो जाएगा, दुष्चरित्र हो जाएगा, निश्चल तो निश्चल हो जाएगा। विसर्ग संधि को सामान्यतः क्या कहते हैं, विसर्ग के साथ स्वर या व्यंजन का जो मेल से विकार उत्पन्न होता है उसे विसर्ग संधि कहते हैं। अब इसके कुछ नियम हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट हैं। पहला नियम क्या है, यदि विसर्ग के पहले आ आए और उसके बाद का वर्ग का तृतीय, चतुर्थ या पंचम वर्ण आए तो या, रा, ला, वा, हा रहे तो उसका विसर्ग का उ हो जाता है और यह उ पूर्ववर्ती आ से मिलकर गुण संधि द्वारा ओ हो जाता है। जैसे मना धन रथ, तो इसमें क्या हो रहा है, मना यानी विसर्ग से पहले जो है आ आ रहा है तो ये जो है मनोरथ हो जाएगा। इसी तरह से सरह धन जा सरोज, मना धन भाव मनोभाव। कई सारे इसके इंपॉर्टेंट उदाहरण हैं जो पूछे जाते हैं। पयः धन दा पयोद, मनः धन विकार मनोविकार, पयः धन धर पयोधर, मनः धन हर मनोहर, वयः धन वृद्ध वयोवृद्ध, यशः धन धरा यशोधरा, सरह धन वर सरोवर, तेजह धनमय तेजोमय, यशा धनदा यशोदा, पुरह धन हित पुरोहित, मनः धन योग मनोयोग। अगला नियम क्या है? यदि विसर्ग के पहले ईकार या ऊकार आए और विसर्ग के बाद का वर्ण का, खा, पा, फा हो तो विसर्ग का सा हो जाता है। जैसे कि निधन कपट, तो ये क्या हो जाएगा? निष्कपट हो जाएगा, इसमें आधा सा आ जाएगा। निधन फल निष्फल। इसी तरह से निधन पाप निष्पाप, दुहधन कर दुष्कर। अगला नियम क्या है? यदि विसर्ग के पहले आ हो और उसके परे यानी उसके बाद का, खा, पा, फा में से कोई वर्ण हो तो विसर्ग जैसे का तैसा बना रहता है, उसमें लिखा रहता है। जैसे प्रातः धन काल, तो ये क्या है? प्रातः काल, इसमें विसर्ग हटता नहीं है। पयः धन पान, पयः पान, ये जो है दोनों वैसे ही बने रहेंगे। नेक्स्ट नियम क्या है? ई ऊ के बाद विसर्ग हो और इसके बाद रा आए तो ई का क्या हो जाएगा? ऊ हो जाएगा, और बड़ी ई का बड़ा ऊ हो जाएगा और विसर्ग जो है लुप्त हो जाएगा। जैसे कि निधन रव, तो यहाँ पर विसर्ग के पहले क्या है? छोटी ई है और विसर्ग के बाद क्या है? रा आ रहा है, छोटी ई प्लस रा, तो छोटी ई और रा आने से क्या हो जाएगा? ऊ बन जा रहा है, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? नीरव। इसी तरह से निधन रस नीरस, निधन रोग निरोग, दुहधन राज दूराज। अगला नियम क्या है? यदि विसर्ग के पहले आ और बड़ा आ को छोड़कर कोई दूसरा स्वर हो और विसर्ग के बाद भी कोई स्वर या किसी वर्ग का तृतीय, चतुर्थ, पंचम वर्ण हो तो या, रा, ला, वा, हा हो तो विसर्ग के स्थान पर आधा रा हो जाता है। जैसे निधन उपाय तो निरुपाय, निधन जर निर्झर। इसके काफ़ी इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल पूछे जाते हैं। निधन जल निर्जल, निधन दर निधन, दुहधन गन दुर्गंध, निधन गुण निर्गुण, निधन विकार निर्विकार, दुहधन आत्मा दुरात्मा, दुहधन नीति दुर्नीति, निधन मन निर्मल। अगला देखते हैं, यदि विसर्ग के बाद चा छा सा हो तो विसर्ग का सा, टा ठा सा हो तो टाठा सा का सा हो जाएगा और ता था सा हो तो उसका जो है सा हो जाएगा, यानी तीनों जो है सा में बदल जाएंगे। तो निधन चय निश्चय हो जाएगा, निधन छल निश्चल, निधन तार निस्तार, निधन सार निस्सार, निधन शेष निःशेष, निधन ष्ठीव तो निष्ठीव हो जाएगा ये। आखिरी नियम क्या है? यदि विसर्ग के आगे पीछे आ हो तो पहला आ और विसर्ग मिलकर ओ हो जाएगा और विसर्ग के बाद वाले आ का जो है वहां पर लोप हो जाएगा, उसके स्थान पर लुप्ताकार यानी जो है जो लुप्त होने का साइन होता है एस के आकार का, ये लगा दिया जाता है। यानी इसका उदाहरण देखते हैं, प्रथमाधन अध्याय तो प्रथमोध्याय, मनाधन अभिलिषित मनोभिलिषित, यशः धन अभिलाषी यशोभिलाषी। तो दोस्तों इस तरह से जो है हम लोगों ने इस सीरीज को मिलाकर 20 क्वेश्चन जो है हिंदी के कंप्लीट कर लिए हैं और 100 क्वेश्चन जीएस के पहले कंप्लीट कर चुके हैं। डेमो सीरीज में आगे के क्वेश्चंस को आगे स्टार्ट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार, धन्यवाद।